भारत में पहली दफ़ा स्मार्ट इंडिया हैकेथान का आयोजन किया जा रहा है दुनिया के 21 देशों में यह होता है विकसित देशों में यह होता है कि समाज के समस्याओं का डिजिटल सुलिशन स्टूडन्स ढूडते हैं कॉलेज के छात्र इंजिनिरिंग के छात्र अपनी मेहनत से प्रतिभा से जनता की समस्या जो उनको दी जाती है उसका डिजिटल समाधान ढूंते है यह एक अद्भूत पहल है और इसलिए पिछले अनेक मेहनों से इस पर तैयारी शुरू थी मुझे इस बार खुशी इस बात किये है कि भारत सरकार के लगभक है कि उन्टी उन्तीस डिपार्मेंट्स ने पास नियरली शिक्स हंड्रेड छे शेसो समस्याएं जिसके डिजिटल सुलूशन संभाव है लेकिन आज नहीं है कि ऐसे समस्याओं को इस परदा के लिए प्रतिस परदा के लिए दिया छात्रों को उपलब्द कराया पिछले दो मेने से छात्र इस पर तैयारी कर रहे हैं लगभक 2100 से ज्यादा इंस्ट्यूट के 42,000 छात्र कि इसमें रजिस्टर किये और उनके प्राथमिक तैयारी के आधार पर जब आकलन किया गया तो लगभक 10,000 छात्रों अब इस फाइनल राउंड में भाग लेंगे जो एक और दो एप्रिल को होगी एक एप्रिल को सुबह आठ बज़े शुरू होगी और नॉन स्टॉप 36 घंटे दो एप्रिल रात को आठ बज़े समाप्थ होगी तो जैसे जियो फेंसिंग और एरफोर्ट करना है स्मार्ट इंटलीजन ट्राफिक मैनेजमेंट करना है pattern recognition using smart drones to make airspace safer, pattern recognition system for marine animals, GPS mapping of educational opportunities, real time monitoring of cyber attacks, radionomics to map the data of radio diagnostic तो जन्तक को जो जो भी दिक्कते आती है छोटी छोटी जोटी और उस दिक्कतों को कम करने के लिए जो समाधान चाहिए वो जिजिटल समाधान जिसके संभाव है अईसे यह सारे 600 प्रस्ताव है और इन 600 प्रस्ताव पर अब यह फाइनली दस जार छात्र काम करेंगे और उसके जो 12 घंटे के बाद पहले कोडिंग करेंगे और कोडिंग के बाद उसका इवैलिवेशन होगा अगर उसमें वो सठीक पाए जाते है तो उनको आगे 24 घंटे काम करने को महलत मिलेगी और वो फिर फाइनल प्राड़क तैयार करेंगे तो यह पूरा एक मेकानिजम नए तरीके से बहरत में पहली दफा हो रहा है यह बहुत अच्छी कवर है इससे इंडिया को इससे इंडिया को इससे मेकिन इंडिया को तीनों मिशन को इससे बढ़ावा मिलता है और यह चात्र शक्ति है चात्र प्रतिभाय है जो अपने देश में अपने देश के लिए काम करेगी उनको भी कितना हर्ष होगा कि हमने जो ढूंडा उसका लोगों को उपयोग हो रहा है तो यह पहली दफा इसा अच्छा कारेकम कर रहे हैं और फिर इसका बाद में उनको पॉर्च कारेकम कर दोने बाद में कि objectives, जो वे सब्सक्ति हैं amount agama 20 dicht to 2 mentioned 2018 and this is really a first in many kind first time Government department's when we asked them, की पॉर्म सबंट में the problem statements, problem based by the common people, particularly in their delivery, what can be सmittel Clipp करोल दिजी इस जाए जाए कई बैर बैर को पार्यट साएंजी ऑन चर्कर्ड जेलव कर इलेवरें होग gustी निन्विंट Anda अब दिफेंट के बार्या पुआ नेट गर मेशलोंत अबंग टूरादव इसे जाए निय्टए इस जैंग मुआ करश् स मेस्सथ्ट of young engineering students come together in teams of six students per team and there was tremendous response when we announced this, because all developed countries have this smart hackathon. Hackathon is doing things differently, hacking in our normal understanding is a negative word, but it is essentially means it doing things differently, that is innovation. And therefore, all these students registered, more than 72,000 students registered from 2100 plus institution engineering colleges throughout the country. And after their primary work for last two months, they are working on all these concepts and they adopted one one or two problem statements and they worked on it and their work was evaluated and then some teams were shortlisted. So, in the final round, there are now 1266 teams, nearly 10,000 students will work on that and that is the final round on first April and second April 2017, where they will work 36 hours consistently on their job. They will first create the code of the digital solution, which they have come out with. That digit, that code will be evaluated by the experts and after the evaluation, if they found it is, they are on track, then they will develop it further as a final product in next 24 hours. This smart hackathon final round will happen in 28 cities and I have requested my 28 cabin ministers of those departments to come and give their blessings to the students who are doing this. I will also be going at one one or two places, Mumbai and Pune I will do on first I will do it in Mumbai, on second I will do it in Pune. So, this is the first effort, it is a effort to strengthen making India, digital India, it is about smart city campaign also, but there are rural solutions also near needed. And so, it is about digital India, making India and innovation India. And this mission innovation is really getting filled with this. I think this will really enthuse students to think differently, act differently and at the same time innovate. If I innovate with my capability and creativity and creativity some solution which helps thousands and thousands of people, that's a real job satisfaction. And therefore, I think this will be very important initiative. And I definitely request my media friends to definitely, because every time negative is not the news, now for a change positive is also a news. And therefore, this your cooperation is solicited, because your path on your readers is important. Thank you. Thank you.